आज मैं आप लोग साथ एक पहुत ही इंट्रेस्टिंग फेसल से करने जा रहे हूं अपने अगर फेस के डार्क स्पोर्ट्स चाहियां पिग्मेंटेशन और जो आपके फेस पर गड़े हो जाते हैं उससे आप अगर पहुत ज्यादा परिसान हो चुके हैं तो फेसल आप लो मैं ने चार स्टेप को क्रेट किया हुए isาก को ठेट यहां को बना होगा plans फेस पर एक जिले को पहुतनर अजिए अगर मिलेगा कि अच्छे जादा पहल्स पर उससे पहले आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करtsårets कर बिलएकर एक सर्विक कर दिजेगा, इस फेसल को स्टार्ट करने से पहले आप एक मीडियम साइस पोटाटो को अच्छी तरीके से पिल ओफ कर लिजेगा, और उसके बाद इससे आप ग्राइंडर में ग्राइंट कर लिजेगा, एक क्लीन कंटेनर पर आप कॉटन का एक रोथ रख लिज किया हुआ है, तो आप इसका जो जूस है उसे अलग कंटेनर में और जो पल्प है उसे आप एक अलग कंटेनर में सेपरेट कर लिजेए, आप हम लोग मूफ करते हैं क्लिंजिंग के लिए टू स्पून पोटाटो जूस, वन स्पून कर्ड को अच्छी तरीके से मिक्स कर ल फेस पर जो भी dust है, impurities है, उसे बहुत ही easily हटाता है और पोटाटो जूस आपके skin को थोड़ा सा light करता है और आपके फेस पर bleaching properties को increase करता है second step है friends scrubbing, इसके लिए आपको rice floor लेना होगा और पोटाटो जूस लेना होगा और इन दोनों को अच्छी तरीके से mix करके अपने face पर spread कर लेना होगा friends आपको इस scrub से 5-10 minutes अपने face को gentle massage करना होगा इससे क्या होगा friends कि आपके face पर जो भी dry skin है या फिर आपके face पर बहुत ही जादा dead skin cells जमी हुई है वो बहुत ही easily निकल जाएगी 5-10 minutes gentle scrub करने के बाद friends आपको क्या करना होगा अपने face को normal water से wash करके depth motion में face को dry कर लेना होगा third step है facial massage cream इसके लिए 2 spoon potato juice उसके बाद मैं इसमें अपना favorite moisturizer को भी add कर सकते हैं दिन इसमें half spoon honey add करूंगी और इन सारे ingredient को mix करके अपने face पर apply करूंगी उसके बाद मैं इस facial massage cream से अपने face को 5-10 minutes अच्छे से gentle massage करूंगी इससे क्या होता है friends कि अगर आप scrubbing करते हो तो आपके जो pores होते हैं बहुत ज्यादा open up हो जाते हैं तो massaging से क्या होगा कि आपके pores है जो close हो जाएंगे और आपके face को भी एक अच्छा सा relax मिल जाएगा और आपको एक अच्छा सा relax महसूस होगा और आपके face है काफी glow हो जाएगी क्योंकि ज्यादा तर facial में जो facial step होता है friends, massaging का वो बहुत ही ज्यादा beneficial होता है उसके बाद हम लोग अपना fourth और last step के और move करेंगे जो मैंने आलू का गूदा रखा हुआ था वो लूँगी उसके बाद मैं इसमें half spoon basin, थोड़ा सा हल्दी और two spoon milk एड़ करूँगी और इन सारे को एक अच्छा सा paste बना लूँगी, आप इसकी consistency ज्यादा रनी मत रखना friends उसके बाद मैं आलू के गूदे से friends मैंने आखों के लिए दो slash बना लिया है कुछ इस तरीके से ये हमारे dark circles को बहुत ही easily height करेगा अब मैं अपने face पर सबसे पहले face pack को apply कर लूँगी apply करने के 10 से 15 मिनट वाद इसे मैं normal water से wash कर लूँगी friends मैंने इसमें add किया हुआ है potato का pulp potato के pulp आपके skin को बहुत easily lighten करती है, brighten करती है और जो basin है आपके skin के elasticity को maintain करती है और जो मैंने potato का slice बनाया हुआ था उसे मैं अपने आखो पर पाच से 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी उसके बाद मैं normal water से ही अपने face को wash कर लूँगी I hope guys आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा इस फिसने को बिग में एगव और ट्राइए अगर उससे भी जाद करना होगा दोबबाद बिल्गुल मैं पर पिस पर इसे बिग में दो बर्रोट करवें तो आपको अच्छा रिजट में नहीं है अब पहुत ही ज़्याद अबीजी परसन हो तो इसे बीक में एक वार यूज़ कर सकते हो तो आपको फेस पर पहुत ही अच्छा से एक प्यारा सक लोग आएगा और आपकी फेस रहेगी स्पार्ट लेस साधे जातक भी फेस रहेगी यह जो कि हर लड़की इसकी ख्वाइस होत ही है तो थैंक्स वाचिंग वीडियो तिल दें बावाइए